दोस्तों, यूपीएससी ने सीएससी 2022 का आंसर क्यू जारी कर दिया है। सीसेट के पेपर में एक क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया गया है और 36 नंबर क्वेश्चन जो है ड्रॉप जो हुआ है, आप इसमें देख सकते हैं कि जिस विद्यार्थी ने भी इसे बनाया था उसको जीरो मार्क्स अलॉट हुए हैं। अब इसमें होता क्या है कि किसी व्यक्ति ने इस क्वेश्चन को जब अटेम्प्ट किया तो मान लेते हैं पाँच मिनट उसका चला गया, और किसी दूसरे व्यक्ति ने जब इस क्वेश्चन के पास आया तो उसने स्किप कर दिया। अब जिसने स्किप किया उसका समय कितना गया? जीरो, जीरो सेकेंड, जबकि जिसने अटेम्प्ट किया उसका गया पाँच मिनट। अब ऐसे में हुआ क्या कि यूपीएससी तो क्वेश्चन तो ड्रॉप कर देती है आसानी से, लेकिन जिसने इस पर एफर्ट लगाया उसको भी जीरो मार्क्स मिल रहे हैं, उसका तो टाइम लॉस हो गया ना पाँच मिनट। तो फिर ये तो एक तरह का अनजस्टिस हुआ कि किसी ने लकली किस्मत उसका कुछ ऐसा रहा कि उसने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया, उसका टाइम वेस्ट नहीं हुआ, पाँच मिनट सेव्स हुए और वो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ गया, अगला क्वेश्चन में नेक्स्ट माइल वो जो है एक बढ़त प्राप्त कर लिया। ये तो लकली लक की बात हो गई कि किसी को जो है उसने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया और अगले क्वेश्चन में अटेम्प्ट करके बढ़त बढ़त प्राप्त कर लिया। और जब हर साल एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, चार क्वेश्चन ड्रॉप होते हैं तो पर क्वेश्चन जो है ढाई मार्क्स उसका लॉस होता है। अगर दो क्वेश्चन भी ड्रॉप करते हैं तो पाँच पाँच दस मिनट अगर सीसेट के प्रश्न में उसका चला जाता है उसमें, तो उसको कोई भी मार्क्स अलॉट नहीं होते हैं, वो टोटली वेस्ट हो जाता है। जबकि होना तो यह चाहिए था कि अगर किसी ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट लिया है तो उससे मार्क्स कम से कम अलॉट तो कर देने चाहिए थे जो मार्क्स हैं, क्योंकि उसने तो सारा समय दे दिया। अब क्वेश्चन का जो फॉल्ट है और क्वेश्चन सेट करने वाली की गलती का खामियाजा स्टूडेंट क्यों भुगते, तो इस पर जो है एक गंभीर मुद्दा उठ के सामने आ रहा है। इसी तरह जीएस पेपर वन में एक क्वेश्चन ड्रॉप किया गया है 61 नंबर। अब जिसने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया उसके तो डेढ़ से दो मिनट गए ना, और उसको मार्क्स जो अलॉट हुए जीरो अलॉट हुए। अब ऐसे में वही वो बंदा तो ज़्यादा प्रॉफिट में रहेगा जिसने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं किया, क्योंकि उसके तो दो जो मिनट है उसके बच गए और वो दो मिनट उसने जो है उस दो घंटे में प्रोडक्टिव रूप से यूज किया। और ये जो ड्रॉप की कहानी है वह तो अभी एक नज़र आ रहा है मैच, लेकिन अगर प्रिलिमिनरी एग्जाम के इमीडिएट बाद अगर आंसर क्यू जारी कर दिया जाए तो कई ऐसे क्वेश्चंस सामने आ जाएंगे जिनके आंसर्स बदल जाएंगे तथा कई क्वेश्चन और भी ड्रॉप करने पड़ जाएंगे, क्योंकि कई क्वेश्चंस में पिछले जो रिसेंट ट्रेंड में देखा गया है कि कई क्वेश्चंस के आंसर्स सब्जेक्टिव होते हैं, कई का आंसर जो यूपीएससी जो है गलत दे देती है।
तो इन सब मुद्दों को रिजॉल्व करना बहुत ही आवश्यक है। और जैसा कि यूपीएससी सभी को एक लेवल प्लेइंग फील्ड प्रदान करता है, ऐसे में इन सब चीज़ों से कि किसी ने किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया वो रद्द हो गया और उसको जो है नुकसान झेलना पड़े इस कारण से, तो यह जो है एक लेवल प्लेइंग फील्ड उपलब्ध नहीं कराता है। और यूपीएससी को इस बात पर ज़रूर विचार करना होगा कि अगर किसी ने किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है और उससे ड्रॉप किया जा रहा है तो उसको इसके कारण नुकसान नहीं होना चाहिए।